अस्सलाम वालेकुम, six class, page number forty two. आज हमने करने हैं M C Qs. Question number two, an abiotic component of the environment is. इनमें से environment का एबायोटिक कंपोनेंट कौन सा है? एबायोटिक कंपोनेंट मतलब कि नॉन लिविंग कंपोनेंट कौन सा है environment का? A plant, an animal, micro organism. तो हमें पता है प्लांट, एनिमल और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बायोटिक कंपोनेंट हैं, लिविंग कंपोनेंट हैं। तो एबायोटिक कंपोनेंट फिर इसमें से क्या हुआ? वाटर हुआ। ये है abiotic component, non living component. तो सर्कल कर लीजिए सी को, water. A pine tree is a, pine tree क्या है? प्रीडेटर है, प्रोड्यूसर है, कंज्यूमर है, पैरासाइट है। तो पाइन ट्री है प्रोड्यूसर, ये अपनी खुराक खुद तैयार करता है, इसलिए इसे कहते हैं producer. Organisms that feed on plants directly or indirectly are called. ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो प्लांट्स पे फीड करते हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, उन्हें कहते हैं प्रोड्यूसर्स, प्रीडेटर्स, प्रे या कंज्यूमर्स। तो ऐसे एनिमल्स जो पौधों से अपनी खुराक लेते हैं, डायरेक्टली फीड करते हैं या इनडायरेक्टली फीड करते हैं प्लांट्स पे, ऐसे ऑर्गेनिजम्स को कहते हैं कंज्यूमर्स। यहाँ पे सर्कल कर लीजिए consumers. What kind of organisms help clean a place of waste and dead remains? कौन से ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो साफ करते हैं उस जगह को जहाँ पे वेस्ट मटेरियल होता है, ज़ाया मवाद होता है, या जो मुर्दा जिस्म होते हैं पौधों के या जानवरों के, उनके जो बकाया जात होते हैं, मतलब उनके जो डेड रिमेन्स होते हैं, वो साफ़ करने में मदद देते हैं environment को। कौन से ऑर्गेनिजम्स? डिकम्पोजर्स। तो ए को सर्कल कर लीजिए, डिकम्पोजर्स जो मुर्दा जिस्म होते हैं, डेड बॉडीज़ होती हैं प्लांट्स और एनिमल्स की, और जो ज़ाया मवाद होता है उसको साफ़ करने में मदद देते हैं माहौल के अंदर से decomposers. Which is an example of parasitism? इसमें से पैरासाइटिज्म की कौन सी एग्जांपल है? तो पैरासाइटिज्म की एग्जांपल है इसमें D, a tick living on a dog. A tick living on a dog. Tick कहते हैं जैसे इंसानों के सर में जुएं होती हैं ना, उसी तरह ये डॉग की बॉडी के ऊपर टिक कहते हैं चीचड़ी। चीचड़ी होती है डॉग की बॉडी के ऊपर जो उसका ब्लड सक करती है। तो यहाँ पे आप लोग टिक का जो मतलब है वो है चीचड़ी। ये जिस तरह जूं जुएँ होती हैं ना इंसानों के सर में, वैसे ही ये होती हैं, डॉग्स के ऊपर रहती हैं और वहाँ से ये ब्लड लेती हैं उसकी बॉडी से और बदले में उसे नुकसान पहुँचाती हैं। तो ये एग्जांपल है पैरासाइटिज्म की, ब्लड सक करती हैं, बदले में उसे नुकसान पहुँचाती हैं। तो यहाँ पे डी को सर्कल कर लीजिए, arctic living on a dog. Page number forty three पे आ जाएं, कॉन्सेप्ट मैप करना है पेज नंबर फोर्टी थ्री पे। देखें प्रीडेशन, प्रीडेशन किन दो ऑर्गेनिजम्स के दरमियान ताल्लुक है? प्रीडेशन ताल्लुक है प्रीडेटर और प्रे के दरमियान में। यहाँ पे राइट कीजिए प्रीडेटर और यहाँ पे प्रे है। तो प्रीडेशन जो है ऐसा रिलेशनशिप है जो प्रीडेटर और प्रे के शिकार और शिकारी के दरमियान जो ताल्लुक होता है। आगे देखें relationships among organisms in which both partners benefit. ऐसा रिलेशनशिप जिसमें दोनों पार्टनर्स को फ़ायदा होता है, ऐसे रिलेशनशिप को कहते हैं म्यूचुअलिज्म। तो यहाँ पे आप लोग राइट कर लीजिए म्यूचुअलिज्म, यहाँ पे राइट कर लीजिए mutualism. Parasitism between parasite and host, पीछे हमने पढ़ा था पैरासाइटिज्म कैसा रिलेशनशिप है जो पैरासाइट और होस्ट के दरमियान में होता है। ये कॉन्सेप्ट मैप कर लेना है आपने, साथ आपने एमसीक्यूज़ करने हैं। अब डायरी राइट कर लीजिए, page number forty two M C Qs plus page number forty three concept map, learn plus write.